नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज उनतीस मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं आज शाम की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो पहली न्यूज़ आज शाम की कि कोरोना संकट शिमला सहित देश के साथ कॉफ़ी हाउस पर ताला लगने की नौबत। तो शिमला सहित देश के साथ प्रतिष्ठित कॉफ़ी हाउस पर जो है तालाबंदी की नौबत आ गई है। कोरोना की मार से Indian coffee worker cooperative society पिछले दस महीनों से जो है देश के सात ऑफ कॉफ़ी हाउस में तैनात करीब ढाई सौ कर्मियों को वेतन नहीं दे पाई है। मौजूदा समय में सोसाइटी का घाटा बढ़कर तीन करोड़ पहुंच गया है। ऐसे में अब सोसाइटी की प्रबंधन समिति की बैठक बुलाने की तैयारी है। इसके बाद जनरल काउंसिलिंग में जो है देश के सभी सात कॉफ़ी हाउस बंद करने का फैसला लिया जाएगा। सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को दिल्ली में खुले देश के पहले इंडियन कॉफ़ी हाउस के बाद उन्नीस सौ बासठ में शिमला के माल रोड पर कॉफ़ी हाउस जो है खुला था। इसके अलावा चंडीगढ़ में दो, जयपुर में दो और इलाहाबाद में एक इंडियन कॉफ़ी हाउस का संचालन हो रहा है। डेढ़ साल पहले शिमला में state bank of state bank मुख्य कार्यालय के पास भी कॉफ़ी हाउस की एक ब्रांच खुली थी, जिसे नुकसान के चलते इस साल मार्च में बंद कर दिया गया। अगली न्यूज़ आपकी कि संकट के सिपाही खुद खुद जो है कैंसर से पीड़ित फिर भी कोरोना मरीजों तक दवाएं पहुंचा रही हैं वीना। तो स्वास्थ्य केंद्र पतेड़ा में कार्यरत कैंसर पीड़ित स्वास्थ्य कार्यकर्ता वीना कुमारी बिना छुट्टी पंद्रह महीनों से जो है कोविड मरीजों के लिए घर द्वार सेवाएं दे रही हैं। बड़ी बात यह है कि महिला कार्यकर्ता के क्षेत्र की आबादी करीब चार हज़ार है। वह लोगों को कोरोना से बचने के लिए लगातार जागरूक जागरूक कर रही है। दिन में आठ घंटे ड्यूटी देने के बाद आपात स्थिति में भी मरीज के घर दवाइयाँ देने जाती हैं। घुमारवीं उपमंडल के स्वास्थ्य केंद्र जो है पतेड़ा में कार्यरत स्वास्थ्य कार्यकर्ता बीना कुमारी खुद भी कैंसर कैंसर से पीड़ित हैं। और चल पड़ा राजेश का घर 120 फीट दूरी पर होगा स्थापित। तो घर को एक जगह से दूसरे स्थान पर बदलने का सपना अब सपना नहीं बल्कि हकीकत बन गया है। अब नई आधुनिक तकनीक की मदद से आप अपने घर को जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। नगवाई क्षेत्र के क्षेत्र में जो है इन दिनों एक घर को दूसरे स्थान पर बदला जाना लोगों में खूब चर्चा का केंद्र बना हुआ। नंगवाई निवासी राजेश शर्मा अपने घर को जो है एक स्थान से बदलकर करीब 120 फीट दूर ले जा रहे हैं। उन्होंने अपने मकान को ज़मीन से भी करीब तीन फीट ऊँचा किया है और मकान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर बदलने का कार्य करने वाले इंजीनियर हरमिंदर का कहना है कि मकान को करीब 120 फीट दूर ले जाकर नई फाउंडेशन पर रखेंगे। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में अभी नहीं चलेंगी बसें, विभाग से एसओपी तैयार रखने के लिए कहा। तो हिमाचल परिवहन विभाग जो है पचास फ़ीसदी ऑक्यूपेंसी के तहत बसें चलाने के नियम तैयार कर रहा है। सरकार अभी बाहरी राज्यों के लिए बसें नहीं चलानी चाहती है। अगली न्यूज़ आपकी कि कुल्लू डंडों के सहारे डेढ़ किलोमीटर दूर पहुँचाया बुज़ुर्ग मरीज़। तो पचानवे वर्षीय बुज़ुर्ग चूड़ू राम को जो है अधरंग का दौरा पड़ गया था, जिससे तबीयत बिगड़ गई, लेकिन सड़क सुविधा न होने के कारण मरीज़ को अस्पताल पहुँचाने में परेशानी का सामना करना पड़ा। मरीज़ को ग्रामीण ने जो है करीब एक घंटा पैदल चलकर रुजक गाँव में स्थित सड़क तक पहुँचाया। अगली न्यूज़ आपकी कि जेसीबी से ढांक पर कर पार कर जो है वैक्सीनेशन के लिए पंचायत पहुँची स्वास्थ्य विभाग की टीम। तो टीम ने चलने फिरने में असमर्थ करीब 12 बुज़ुर्गों को टीका लगाया। घर द्वार पर कोरोना वैक्सीन लगाने से बुज़ुर्गों ने राहत की सांस ली है। इसके लिए स्थानीय प्रधान तिलक वर्मा ने बीएमओ करसोग सहित हेल्थ विभाग की टीम का आभार प्रकट किया है। अगली न्यूज़ आपके सामने कि कुल्लू कोरोना में चेरी की दामों ने लगाई लंबी छलांग, तीन सौ पचास रुपये किलो बिक रही। तो कोरोना में विटामिन सी से भरपूर इस फल की काफ़ी मांग की जा रही है। पिछले दो सालों में स्थानीय मंडियों में चेरी 100 से 150 रुपये किलो बिकी थी, जबकि बाहरी राज्यों की मंडियों में भी उत्पादकों को जो है यही दाम मिले थे। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना काल में हिमाचल के एक सौ नड़िनवे स्वास्थ्य उपकेंद्रों पर लटके ताले। तो कोरोना महामारी के बीच छोटी सी बीमारी के लिए भी ग्रामीणों को बड़े अस्पतालों का रुख करना पड़ रहा है। ग्रामीण और दूर दराज के इलाकों के करीब एक सौ नड़िनवे स्वास्थ्य उपकेंद्रों पर इन दिनों जो है ताले लटके हुए हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि नेर चौक कोविड अस्पताल में चार और कोरोना मरीजों की मौत। तो हिमाचल प्रदेश की डेडिकेटेड कोविड अस्पताल नेर चौक में मंडी जिला के चार और संक्रमितों की मौत हो गई। इनमें से दो की मौत पिछले कल रात को हुई थी, जबकि दो लोगों ने आज दम तोड़ा है। मरने वालों में जोगिंदर नगर तहसील के मकरेड़ी क्षेत्र बावन वर्षीय व्यक्ति, सुंदरनगर क्षेत्र के अड़तालीस वर्षीय महिला, सुंदरनगर के ही जडोल क्षेत्र की इकसठ वर्षीय महिला और बला के दरव्यास क्षेत्र के पचासी वर्षीय व्यक्ति शामिल हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि ऊना के रिहायशी मकान में लगी आग, शॉर्ट सर्किट से कपड़ों सहित सब कुछ राख। तो ऊना से न्यूज़ है कि शहर के वार्ड नंबर सात के शिवनगर में जो है शनिवार सुबह एक रिहायशी मकान में आग लग गई। आग की घटना में मकान के अंदर रखे बेड, कपड़े व अलमारी जलकर राख हो गए, जबकि अन्य सामान जलकर राख हो गया, जिसमें करीब चालीस हजार रुपये का नुकसान आंका मिल आंका गया है। सूचना मिलने के बाद नगर परिषद ऊना के कर्मी व दमकल विभाग की टीम ने मौके पर पहुंचकर आग पर नियंत्रण पाया। अगली न्यूज़ आपकी कि कुठेड़ शमशान घाट के नाले में पेड़ से झूलती मिली लापता युवती की लाश, पुलिस ने की छानबीन। तो ज्वाली से न्यूज़ है कि जिला कांगड़ा के ज्वाली उपमंडल की ग्राम पंचायत कुठेड़ में लापता प्रवासी किशोरी की कुठेड़ में पेड़ से लटकी गली सड़ी लाश मिली है। जानकारी के अनुसार मृतका की पहचान शालू 19 वर्षीय उत्तर प्रदेश के निवासी के रूप में हुई है। अगली न्यूज़ आपकी कि कोरोना काल में योद्धा की तरह डटे हैं कैप्टन पराशर शांता कुमार। तो समाज सेवी नेशनल शिपिंग बोर्ड के सदस्य और we are maritime services के प्रबंध निदेशक कैप्टन संजय पराशर द्वारा कोरोना काल में किए गए समाज सेवा के कार्यों को भाजपा के वरिष्ठ नेता व पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार ने भी सराहा है। अगली न्यूज़ आपकी कि सरकारी भूमि पर अवैध कब्जाधारियों को नोटिस जारी। तो डमटाल से न्यूज़ है कि इंदौरा बैरियर काठगढ़ चौक के इर्द गिर्द सरकारी भूमि पर अवैध तौर पर कब्जा जमाए दुकानदारों और खोखे वालों को इंदौरा प्रशासन ने सरकारी भूमि से अपने कब्जे हटाने के जो है नोटिस जारी कर दिए हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि श्री साई अस्पताल में कोरोना मरीज भर्ती मामले में प्रशासन ने गठित की जाँच कमेटी। तो सिरमौर जिले के मुख्यालय नाहन में स्थित श्री साई अस्पताल में कोरोना मरीजों को क्लिनिकल कमेटी की अनुशंसा के बिना अपने स्तर पर भर्ती किए जाने की शिकायतें मिलने के बाद जिला प्रशासन द्वारा जाँच कमेटी का गठन किया गया है। यह जानकारी DC Sirmaur doctor R K Pruthi ने दी। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल की दूसरी नशा मुक्त पंचायत में पकड़ी शराब। तो बग्गी मंडी से न्यूज़ है कि बला विकास खंड की ग्राम पंचायत लोहाकर के चौकी गाँव में पुलिस ने वीरवार शाम दबिश दी, जिसमें लगभग सैंतीस सौ मिली लीटर जो है कच्ची शराब पकड़ी गई। अगली न्यूज़ आपके सामने कि पांवटा साहिब में यूको बैंक में चोर ने डाला डाका, पुलिस ने एक संदिग्ध को किया गिरफ्तार। पांवटा साहिब सिरमौर से न्यूज़ है कि पांवटा साहिब में बद्रीपुर में यूको बैंक की शाखा में चोरों ने डाका डालने की कोशिश की। शुक्रवार की रात चोर बैंक के ताले तोड़कर अंदर घुस गया। इस दौरान चोर बैंक में रखे चेक और एक बॉल पेन ही चुरा पाया। इसके बाद स्थानीय लोगों ने बैंक के ताले टूटने की खबर बैंक के मैनेजर व पुलिस को दी। इसके बाद पांवटा के डीएसपी वीर बहादुर व पांवटा थाना प्रभारी संजय शर्मा पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुँचे व मौके की जाँच की। तो दोस्तों, ये थी आज उनतीस मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।